हेलो दोस्तों, मैं हूं एजुकेटर शुभम पांचाल और स्वागत है आपका एक बार और फिर से study for civil services में। Study for civil services लेकर आए हैं झारखण्ड लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा में विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का संग्रह। आज हम जो पार्ट देखने वाले हैं वह आज हमारा है प्रारंभिक परीक्षा paper 2013 का पार्ट नंबर टू। आज हम देखेंगे 2013 का पार्ट नंबर टू। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने के पूर्व मैं आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ। हमारे द्वारा कुछ पेड कोर्सेज चलाए जा रहे हैं जो all civil service examinations for UPSC and other state PCS, for UPPCS, MPPCS एवं bpsc की आप pre एवं मुख्य परीक्षा की तैयारी हमसे जुड़कर कर सकते हैं। यदि आप हमारे पेड कोर्सेज को लेना चाहते हैं तो दिए गए number nine six nine six zero double six zero eight nine या eight five six four double eight zero five three zero पर संपर्क कर सकते हैं। साथ ही आप हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिए, सर्च कीजिए at the rate study for civil services और बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। question नंबर वन है आपका, काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? गेंडा, बाघ, चिड़िया या शेर? तो आप सभी को ज्ञात होगा जो काजीरंगा है वह जाना जाता है आपका गेंडे के लिए। ध्यान रखिएगा, एक सींग वाला जो गेंडा है वह काजीरंगा इसके लिए माना जाता है। तो आप कह सकते हैं काजीरंगा किसके लिए माना जाता है? गेंडे के लिए माना जाता है। यदि हम काजीरंगा नेशनल पार्क की बात करें तो यह कहाँ पर है? आप सभी को ज्ञात होगा, यह है आपका असम में। क्या है पे? असम में है और 1974 में इसकी स्थापना की गई थी, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर विश्व के दो तिहाई गेंडे संरक्षित किए गए हैं। तो काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? आप सभी को ज्ञात हो गया होगा, गेंडे के लिए। अगला question है आपका, question नंबर आपका टू, आसवान उच्च बांध स्थित है सूडान में, मिस्र में, जायरे में या नाइजीरिया में? देखिए आसवान बांध की बात करें तो आसवान है आपका मिस्र में। कहाँ पर है आपका आसवान उच्च बांध? कहाँ पर आपका? मिस्र में है। अब कौन सी नदी पर है, ध्यान रखिएगा, तो यह है आपका नील नदी पर। कहाँ पर है आपका? नील नदी पर है। और यहाँ पर दो बांध बनाए गए हैं, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर दो बांध बनाए गए हैं, एक आपका उच्च आसवान उच्च बांध है आपका और एक है आपका पुराना आसवान वाला लो डैम है। ध्यान रखिएगा, एक हाई डैम है और एक यहाँ पर क्या है आपका लो डैम है। ध्यान रखिएगा, यदि इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई है आपकी तीन हज़ार आठ सौ तीस मीटर और ऊंचाई की बात करें तो एक सौ ग्यारह मीटर लगभग इसकी ऊंचाई है, ध्यान रखिएगा। और बहुत इंपॉर्टेंट है, आसवान उच्च बांध कहाँ पर आपका? मिस्र पर है, नील नदी पर। अगला question है आपका, question नंबर आपका थ्री, रोबस्टा एक प्रकार की क्या है जो अफ्रीका में उत्पन्न होती है? केला, कॉफी, तंबाकू या कोकोआ? तो देखिए रोबस्टा एक प्रकार की कॉफी है। क्या है रोबस्टा? एक प्रकार की कॉफी है। आपको ज्ञात होना चाहिए रोबस्टा क्या है। तो रोबस्टा एक प्रकार की कॉफी है जो अफ्रीका में उत्पन्न होती है। और ध्यान रखिएगा, लगभग विश्व के चालीस प्रतिशत जो कॉफ़ी का उत्पादन होता है वो इसी प्रजाति में होता है, रोबस्टा का, मतलब रोबस्टा प्रजाति का ही होता है। इसका योगदान अगर हम देखें तो लगभग चालीस प्रतिशत तक योगदान यह है। और जो नॉर्मल कॉफ़ी की फसल होती है उससे दो गुनी फसल, ध्यान रखिएगा, दो गुनी फसल यह देती है। तो रोबस्टा एक प्रकार की क्या है? कॉफ़ी है जो अफ्रीका में उत्पन्न होती है। अगला question है, अगला question आपका फोर, किस आयोग ने स्थायी अंतर्राज्य परिषद और अंतर सरकारी परिषद के नाम से जानी जाती है की स्थापना का समर्थन किया था? तो आप बताना है पंछी आयोग, सरकारिया, राधाकृष्णन या मोइली। तो इसका सही उत्तर है आपका सरकारिया आयोग। देखिए सरकारी आयोग यहाँ पर बिल्कुल राइट answer है। देखिए जो 1983 सबसे पहली बात कब गठित की गई थी, तो उन्नीस सौ तिरासी में, जब केंद्र सरकार का जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश थे सेवानिवृत्त न्यायाधीश का नाम था आर एस सरकारिया की उनकी अध्यक्षता में केंद्र और राज्य संबंधों पर तीन सदस्यीय आयोग बनाया गया था। और इन्होंने अपनी रिपोर्ट कब सौंपी थी, 1987 में। ध्यान रखिएगा रिपोर्ट कब सौंपी इन्होंने, 1987 में इन्होंने रिपोर्ट सौंपी थी। और लगभग इन्होंने 247, ध्यान रखिएगा 247 इन्होंने सिफारिश प्रस्तुत की थी, जिनके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की सिफारिशें आई थी। तो ऐसा है कि अंतर्राज्य परिषद और अंतर सरकारी परिषद के नाम से भी जानी जाती है, तो वह आपका सरकारिया आयोग। अगले question की बात करेंगे, question नंबर आपका फाइव। स्वतंत्रता के अधिकार के भाग के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा बिना हथियार के शांतिपूर्ण ढंग से इकट्ठा होने की स्वतंत्रता के अंतर्गत नहीं आता? इकट्ठा है, ध्यान रखिएगा, इकट्ठा होने की अंतर्गत नहीं आता। आपको बताना है घेराव अवसर जो अपना कर्तव्य नहीं निभाते, शांतिपूर्वक इकट्ठा होना, एकत्रित जिनको हथियार नहीं रखना चाहिए, या इस अधिकार के अभ्यास पर राज्य सरकार कानून बनाकर पूर्ण प्रतिबंध लगा सकती है। तो यह इसका राइट answer आपका फोर्थ वाला है यहाँ पर कि जब भारतीय संविधान के यदि हम अनुच्छेद की बात करें, आर्टिकल की बात करें, तो आपने सुना होगा अनुच्छेद 19 का खंड एक का बी, ध्यान रखिएगा खंड एक का बी, जिसमें दे रखा है शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता का अधिकार वहां पर दिखाई गया है, ध्यान रखिएगा। और इस अधिकार पर ध्यान रखिएगा दावा सम्मेलन कर सकते हैं यदि वो पूर्ण रूप से शांति आधार पर हो या वो पूर्ण रूप से निरायुध हो, और इसमें अधिकारियों का घेराव, हिंसा की गुंजाइश ना हो, शांतिपूर्ण घटना हो, जनता को किसी भी स्थान पर शस्त्र एकत्रित करने का अधिकार नहीं दिया गया है, तो ध्यान रखिएगा। तो इसका राइट answer होगा आपका फोर्थ वाला। अगला question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका सिक्स। विधि आयोग के किस अध्यक्ष ने अपनी रिपोर्ट में समर्थन किया है कि प्रत्येक उच्च न्यायालय के एक तिहाई न्यायाधीश दूसरे राज्य से होना चाहिए? पी एन भगवती, हिदायतुल्लाह, न्यायाधीश एच आर खन्ना या चंद्रचूड़। तो इसका सही उत्तर है आपका न्यायाधीश एच आर खन्ना। बिल्कुल देखिए विधि आयोग की जो अस्सीवीं रिपोर्ट थी, ध्यान रखिएगा अस्सीवीं नंबर की, एट्टी नंबर की जो रिपोर्ट थी, उसमें उच्च न्यायालय से जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति के संबंधी के बारे में यहाँ पर नियमों के बारे में बताया गया था और कहा गया था कि हर प्रत्येक उच्च न्यायालय में, हर मतलब कि प्रत्येक हाई कोर्ट्स में एक तिहाई न्यायाधीश तथा अन्य राज्यों से होना चाहिए और यह जो एक तिहाई न्यायाधीश हैं ये प्रारंभिक नियुक्ति के रूप में होना चाहिए। और यह रिपोर्ट कब सौंपी गई थी? यह रिपोर्ट सौंपी गई थी 1980 में सरकार को सौंप दी गई थी, ये आपको याद होना चाहिए। तो इसका राइट answer है आपका न्यायाधीश एच आर खन्ना। अगला question आपका question नंबर आपका सातवां, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको सौंपता है? आप सभी को ज्ञात होगा कि जो भारत का राष्ट्रपति वो अपना जो त्यागपत्र है वो उपराष्ट्रपति को सौंपता है और उपराष्ट्रपति भी अपना त्यागपत्र अपना किसको सौंपता है? राष्ट्रपति को सौंपता है। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति एक दूसरे को त्यागपत्र सौंपते हैं। और ये किस अनुच्छेद में रखा है? राष्ट्रपति की बात करें तो छप्पन के एक के कम में बताया गया है कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को संबोधित कर अपना हस्ताक्षर सहित लेख उसको सौंप सकता है। ये इसका राइट answer है। अगला question की ओर देखते हैं, question नंबर आपका आठ। जब राष्ट्रपति की मृत्यु, त्यागपत्र, पदच्युत या अन्य कारणों के अपने कर्तव्य को नहीं निभा सकता है तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है? आप सभी को ज्ञात होगा कि यदि राष्ट्रपति पद के दौरान उनकी मृत्यु हो जाती है, निष्कासन हो जाता है या त्यागपत्र हो जाता है या उनका पद रिक्त हो जाता है तो उनके जो कार्यों का निर्वहन है वो करता है उपराष्ट्रपति। ध्यान रखिएगा, उपराष्ट्रपति करता है और कितने माह के लिए करता है? ध्यान रखिएगा, छः महीने के लिए करता है। आर्टिकल 65 में दे रखा है, ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद पैंसठ में वो कितने समय के लिए करता है? ध्यान रखिएगा, छः माह तक वो बोल सकते हैं कि आप अवधि तक राष्ट्रपति का कार्य कर सकता है, ये आपको याद होना चाहिए। और ध्यान रखिएगा, जब वह कार्य एक कई बार question आता है कि भैया जो उपराष्ट्रपति तो वो राज्यसभा का सभापति होता है, तो क्या वह राष्ट्रपति बनते समय काम करेगा या नहीं? तो बिल्कुल भी देखिए, जो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में यदि उपराष्ट्रपति काम करता है तो जो राज्यसभा का सभापति होता है फिर वो उसके पद के रूप में कार्य भी नहीं करता है। अगला question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका नौ। राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? एक माह, छह सप्ताह, आठ सप्ताह या छह माह? तो आप सभी को याद होगा इसका सही उत्तर है आपका छह सप्ताह। ध्यान रखिएगा, इसका सही उत्तर क्या है आपका? छह सप्ताह। बिल्कुल राइट answer यहाँ पर छह सप्ताह। आप देख सकते हैं कि राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यादेश जारी करना जो है आर्टिकल 123 अनुच्छेद 123 में दे रखा है कि राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है और संसद के सत्रावन की जो अवधि है उसमें अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति को दी गई है और इनके प्रभाव, इनकी शक्तियां जो हैं वो संसद द्वारा बनाए गए कानून की तरह होती हैं, परंतु कम समय के लिए होती हैं, लगभग छः सप्ताह के लिए होती हैं, अल्पकालीन समय के लिए होती है, मतलब लगभग छः माह के लिए होती है। और अध्यादेश जो होता है वो संसद के सत्र शुरू होने के बाद छः सप्ताह के भीतर संसद के अंदर रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, वरना वो ऑटोमेटिक अप्रभावी मान लिया जाता है। तो सही उत्तर क्या है आपका? छः सप्ताह। अगले question के बढ़ते हैं, question नंबर आपका दस। व्यय का अनुमान किस रूप में भारतीय संसद के समक्ष रखा जाता है? तदर्थ नीति, अतिरिक्त अनुदान, अनुपूरक अनुदान या अनुदान का आयोग। तो देखिए यहाँ पर व्यय के अनुमान की यदि हम बात करें तो जो व्यय का अनुमान है वो भारतीय संसद में अनुदान का अनुरोध, ध्यान रखिएगा अनुदान का अनुरोध इसके अकॉर्डिंग रखा जाता है। देखिए जो व्यय का अनुमान है वो अनुदान की मांग के रूप में भारतीय संसद के समक्ष रखा जाता है और यह अधिकार किसको प्राप्त है? तो ध्यान रखिएगा, यह अधिकार निम्न सदन को प्राप्त है। किसको प्राप्त है यह अधिकार? निम्न सदन अर्थात लोकसभा को प्राप्त है। और यही मांग के माध्यम से जो बजट प्रस्ताव होता है उस पर पूर्ण रूप से चर्चा की जाती है, मतदान किया जाता है, विपक्ष इस पर कटौती प्रस्ताव भी लाता है और उसके अनुसार ही जो अनुदान की मांग है वह एक अंतिम रूप से ग्रहण किया जाता है। तो राइट answer क्या है आपका? अनुदान का अनुरोध इसका सही उत्तर है कि व्यय का अनुमान अनुदान का अनुरोध भारतीय संसद के समक्ष रखा जाता है। अगला question है आपका, question नंबर आपका इलेवन, भारत में बजट का राजस्व अनुमान तैयार किया जाता है। आपको बताना है कौन करता है, तो आप सभी को ज्ञात होगा, प्रत्यक्ष करके केंद्रीय बोर्ड द्वारा नहीं, मंत्रिमंडल sachivalaya द्वारा नहीं, संबंधित आयोग द्वारा बिल्कुल भी नहीं, तो इसका सही उत्तर होगा वित्त मंत्रालय द्वारा, बिल्कुल सही। देखिए यदि हम भारत में बजट निर्माण की बात करें तो एक अहम रोल होता है भारत का बजट, क्योंकि उसके ऊपर पूरा बोल सकते हैं कि हमारे देश का एक बजट डिपेंडेंट रहता है। तो यह जो बजट निर्माण की प्रक्रिया है यह शुरू होती है आपकी अगस्त से लेकर सितंबर तक, अगस्त सितंबर से शुरू हो जाती है। और वित्त मंत्रालय का जो बजट होता है उससे संबंधित जो आर्थिक मामलों के विभिन्न प्रकार के जो बजट होते हैं उन सभी पहलुओं को पहले तैयार किया जाता है। फिर जो वित्त मंत्रालय के जो राजस्व विभाग द्वारा राजस्व प्राप्ति वैसे संबंधित राजस्व का अनुमान को भी तैयार किया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसमें जो अहम भूमिका निभाता है वो निभाता है वित्त मंत्रालय। ध्यान रखिए, तो सही उत्तर क्या होगा आपका? वित्त मंत्रालय। कि भारत में बजट का राजस्व अनुमान कौन तैयार करेगा? तो तैयार करेगा आपका वित्त मंत्रालय। अगला question आपका, question नंबर आपका बारह, बजट एक लेख पत्र है। आपको बताना है बजट एक लेख पत्र है सरकार की मौद्रिक नीति का, वाणिज्य नीति का, राजकोषीय नीति का या मुद्रा बचत नीति का। तो देखिए बजट एक कैसा लेख पत्र है? तो ध्यान रखिएगा बजट एक प्रकार का राजकोषीय नीति का लेख पत्र है। देखिए जो बजट या वार्षिक वित्तीय जो विवरण होता है वो एक राजकोषीय नीति का एक लेख पत्र होता है, जिसमें सरकार जो अपनी नीतियां हैं उनको बजट के माध्यम से अभिव्यक्त करती हैं। और किसी भी सरकार का जो राजकोषीय नीति का प्रधान होता है उनका उद्देश्य यही होता है कि कैसे भी आय को बढ़ाया जाए और व्यय को कम किया जाए, जिससे राजकोषीय जो घाटा है उसको कम से कम किया जाए। तो यही चीज़ यहाँ पर दिखाई गई है। तो ध्यान रखिएगा जो सरकार की राजकोषीय नीति है उसी को ही बोल सकते हैं आप कि बजट का एक लेखपत्र माना जा सकता है। अगला question आपका, question नंबर आपका तेरह, राष्ट्रपति के सिफारिश के बगैर कोई विधायक विधेयक ध्यान रखिएगा जो कर लगाता है विधायिका में नहीं रखा जाता है। यह प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो आप सभी को ज्ञात होगा इसका जो सही उत्तर है वो अनुच्छेद 117 है और 117 के खंड एक में दिया गया है। ध्यान रखिएगा 117 के एक में दिया गया है कि यदि कोई विधेयक जो कर लगाता है, ध्यान रखिएगा यदि कोई ऐसा विधेयक है जो कर लगाता है और विधायिका में नहीं रखा जा सकता जब तक उसकी राष्ट्रपति की उसको अनुमति प्राप्त नहीं हो जाए, और ऐसा ही विधेयक ध्यान रखिएगा ना ही राज्यसभा में भी स्थापित नहीं किया जा सकता। तो अनुच्छेद एक सौ सत्रह एक क्या कहता है कि भैया कोई भी विधेयक हो जो कर लगाता है उसको सबसे पहले राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो सही उत्तर कौन सा होगा आपका? अनुच्छेद 117 का खंड एक। अगले question की बढ़ते हैं, question नंबर आपका फोर्टीन, राज्य भविष्य निधि के अंतर्गत सरकार जो मुद्रा पाती है उसे जमा किया जाता है आकस्मिक निधि में, संयुक्त निधि में, सामान्य विकास निधि में या सार्वजनिक लेखा निधि में। देखिए राज्य भविष्य निधि की अगर बात करें तो राज्य भविष्य निधि के अंतर्गत सरकार जो मुद्रा पाती है उसे जमा किया जाता है सार्वजनिक लेखा निधि में। ध्यान रखिएगा कहाँ किया जाता है, सार्वजनिक लेखा निधि में इसको इंक्लूड किया जाता है। ध्यान रखिएगा कौन सा अनुच्छेद है हमारा, दो सौ छाछठ का खंड दो। ध्यान रखिएगा भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छाछठ की बात करें तो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद दो सौ छाछठ है उसका जो खंड है उसमें भारत सरकार या जो राज्य सरकार है उसकी ओर से जो भी अन्य लोक धनराशियाँ होती हैं या भविष्य निधि होती हैं या न्यायिक जमा होता है, बचत जमा होता है, बैंक जमा होता है या विभागीय प्रकार से जितना भी जमा होता है ये सभी के सभी शामिल है और यह भारत के लोक लेखा या फिर राज्य सरकार है तो राज्य सरकार के लोक लेखा में जमा की जाती है। कौन सा अनुच्छेद है? भारतीय संविधान का आर्टिकल 266 का खंड दो। तो ध्यान रखिएगा सार्वजनिक लेखा निधि में इसका सही उत्तर होगा। अगला question आपका question नंबर आपका पंद्रह, बजट के हिसाब किताब की जांच भारतीय संसद के किस द्वारा की जाती है? प्राकलन समिति, सार्वजनिक लेखा समिति, विशेष अधिकार समिति या हिसाब किताब जांच समीक्षा समिति। तो देखिए यदि हम बात करें यहाँ पर बजट के, तो बजट के प्रस्तुतिकरण की जो समीक्षा की जाती है वो की जाती है आपकी प्राकलन समिति के द्वारा। ध्यान रखिएगा देखिए जो बजट होता है उसका जब प्रस्तुत किया जाता है या जब बहस होती है तो उसके तीन या चार सप्ताह के लिए वह स्थगित कर दिया जाता है और इसी के अंतराल में, इसी समय में जो प्राकलन समिति है या आकलन समिति है ये अनुदान की मांग की जो विस्तार की पड़ताल करती है, विस्तार रूप से उस रिपोर्ट की जाँच करती है और फिर एक रिपोर्ट बोलती तैयार करती है। फिर उस रिपोर्ट को बोल सकते हैं कि सदन के जो दोनों सदन हैं, निम्न सदन या उच्च सदन मतलब लोकसभा या राज्यसभा, उन दोनों में उन सदन को विचार रूप से रखा जाता है। तो सही उत्तर कौन सा है आपका? प्राकलन समिति। अगले question के बढ़ते हैं, question नंबर आपका सोलह, भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है पंचायती राज संस्थाओं में, राज्य विधान में, मंत्रिमंडल में या लोकसभा में। तो आप सभी को ज्ञात होगा थर्टी थ्री परसेंट, अब तो फिफ्टी कर दिया उसको, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर हम देख लेते हैं, यदि महिलाओं के स्थान के आरक्षण की बात करें तो सही उत्तर क्या होगा आपका? पंचायती राज व्यवस्था। देखिए जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन आया था जिसमें पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है और भाग नौ और अनुसूची ग्यारह, ध्यान रखिएगा भाग नौ और अनुसूची ग्यारह जोड़ी गई थी, जिसके अंतर्गत जो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस है, ध्यान रखिएगा जो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस, यहाँ पे लिख लेता हूँ आर्टिकल 243 डी का थ्री, ध्यान रखिएगा 243 डी का जो थ्री है उसको महिला के सभी स्तर पर एक तिहाई आरक्षण, ध्यान रखिएगा कुल एक तिहाई आरक्षण की मांग यहाँ पर, या बोल सकते हैं कुल एक तिहाई आरक्षण की बात यहाँ पर कही गई है और ये आपको याद होना चाहिए। तो भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित कहाँ पर है? तो वह है पंचायती राज संस्थाओं के अंतर्गत। अगला question आपका question नंबर आपका सेवनटीन, निम्नलिखित में से 1999 में किसके विघटन से जातीयतावादी कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ? शिवसेना, कांग्रेस पार्टी, बीजेपी या बीएसपी? तो देखिए यहाँ पर 1999 में जो विघटन से जातीयतावादी कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ था वह हुआ था किसके कारण हुआ था आपका? नंबर टू कांग्रेस पार्टी। ध्यान रखिएगा, इसका राइट answer कौन सा है आपका? नाइन, कांग्रेस पार्टी। देखिए तो उन्नीस सौ निन्यानवे की अगर हम बात करें तो आप सभी को ज्ञात होगा जो इटालियन मूल की सोनिया गांधी जी हैं वो कांग्रेस का नेतृत्व संभालने के कारण जो शरद पवार है और जो तारिक अनवर थे और जो पी एन संगमा थे, इन सभी से इन्होंने पार्टी अलग कर ली थी और एक नई पार्टी की स्थापना करी थी जिसका नाम इन्होंने रखा था राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी। ध्यान रखिएगा, इन्होंने नाम रखा था राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी नाम रखा था, जो कि जातिवादी कांग्रेस पार्टी नामक ऐसी भारत में हमारे कोई पार्टी भी नहीं दी गई है। ध्यान रखिएगा। तो 1999 में किसके विघटन से जातीयवादी कांग्रेस पार्टी गठन हुआ? देखिए जातीयतावादी कांग्रेस पार्टी गठन का नाम से कोई पार्टी नहीं है, उसका नाम था राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, जो कि कांग्रेस पार्टी के विघटन से बनी थी। ध्यान रखिएगा 1999 में। अगला question आपका, question नंबर आपका 18, निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर आर्थिक घटकों में से नहीं है जो आर्थिक विकास में योगदान देते हैं? मानव संसाधन, भ्रष्टाचार, सामाजिक संगठन या कृषि में बचत। तो देखिए यहाँ पर question है कि ऐसा कौन सा गैर आर्थिक घटकों में से नहीं है जो आर्थिक विकास में योगदान देते हैं? तो मानव संसाधन तो योगदान देते हैं, कृषि में विक्रय बचत भी देते हैं और सामाजिक संगठन भी देते हैं, परंतु भ्रष्टाचार की बात करें तो भ्रष्टाचार किसी भी आधार से आ, किसी भी व्यक्ति को बोल सकते हैं लाभ नहीं पहुंचाता, यह तो बोल सकते हैं हानि करता है। भ्रष्टाचार सिर्फ भ्रष्ट लोगों को बढ़ाता है या उसमें भ्रष्टाचार की विभिन्न प्रकार की जो प्रक्रियाएं होती हैं उनको आगे अपव्यय के रूप में बढ़ाता है। तो मानव संसाधन हो सकता है, सामाजिक संगठन हो सकता है, कृषि में विक्रय बचत भी हो सकती है। अगले question को बढ़ते हैं, question नंबर आपका 19, निम्नलिखित में से कौन सा एक वित्त मंत्रालय का विभाग नहीं है? व्यय, राजस्व, बैंकिंग विभाग या आर्थिक मामला। आपको बताना है कि इसका राइट answer कौन सा है। तो इसका जो राइट answer है वह आपका व्यय। ध्यान रखिएगा सही उत्तर कौन सा है आपका? व्यय। ध्यान रखिएगा यहाँ पर सही उत्तर दे रखा है आपका व्यय, कि यहाँ पर कि ऐसा कौन सा वित्त मंत्रालय का विभाग नहीं है। तो ध्यान रखिएगा व्यय जैसा कोई विभाग नहीं है, राजस्व विभाग है, बैंकिंग विभाग है और आर्थिक मामले को संभालने हेतु विभाग है, परंतु व्यय हेतु कोई सा भी विभाग यहाँ पर दर्शाया नहीं गया है। अगले question की बढ़ते हैं, question नंबर आपका ट्वेंटी, संसद के बजट संबंधित प्रक्रिया के विषय में मांग की राशि को घटाकर एक रुपये करना है, किसको कहा जाता है? आर्थिक कटौती प्रस्ताव को, नीति कटौती प्रस्ताव को, आधारभूत कटौती प्रस्ताव को या सांकेतिक कटौती प्रस्ताव को। ध्यान रखिएगा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा आपका? इसका सही उत्तर होगा नीति कटौती प्रस्ताव। ध्यान रखिएगा जो नीति कटौती प्रस्ताव होता है उसमें मांग की नीति के प्रति जब असहमति होती है तब वह व्यक्त किया जाता है, और इसमें जो कहा जाता है कि जो मांग की राशि है वो एक रुपये कर दी जाए। कितने रुपए कर दी जाए? जो मांग की राशि है वो एक रुपये कर दी जाए। और ध्यान रखिएगा, और इसके सदस्य को जो वैकल्पिक नीति है वो भी प्रस्तुत कर सकते हैं, परंतु सबसे अधिक यदि हम देखें तो नीति कटौती प्रस्ताव यहाँ पर अधिक होता है। तो संसद में बजट संबोधित प्रक्रिया के विषय में एक मांग की राशि घटाकर एक रुपये करना है, किसको कहा जाता है?
नीति कटौती प्रस्ताव को कहा जाता है। अगले question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका 21। सैद्धांतिक रूप से यदि आर्थिक विकास की कल्पना की जाती है तो इनमें से किस को एक को साधारणतः ध्यान में नहीं रखा जाता? जीडीपी में वृद्धि, विश्व बैंक से वित्तीय सहायता में वृद्धि, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में वृद्धि या प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय उत्पाद में वृद्धि। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है वो है आपका कि सैद्धांतिक रूप से यदि हम देखें तो आर्थिक विकास की कल्पना में की जाती है और एक साधारण ध्यान में नहीं रखा जाता है कि विश्व बैंक से वित्तीय सहायता से जो वृद्धि होती है उसको यहाँ पर नहीं रखा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, यदि हम किसी भी देश की बात करें या उसके देश के आर्थिक विकास की बात करें तो सकल घरेलू उत्पाद या जो जीडीपी होती है तथा साथ में जो सकल राष्ट्रीय उत्पाद होता है उसकी या पर्सनल इनकम होती है या जो प्रति व्यक्ति आय होती है, ये सभी के सभी इसके अंतर्गत आते हैं। और विश्व बैंक में जो वित्तीय सहायता है उसमें वृद्धि अर्थव्यवस्था को पटरी लाने हेतु सबसे बेस्ट तरीका माना जाता है। तो यहाँ पर विश्व बैंक से वित्तीय सहायता में वृद्धि कर हम अर्थव्यवस्था को सही कर सकते हैं। अगला question आपका question नंबर 22, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? के मुंशी, एस पी मुखर्जी, बलदेव सिंह या बी आर अंबेडकर। तो आप सभी को ज्ञात होगा इसका जो राइट answer है कानून मंत्री का वो है आपका फोर्थ नंबर का भीम बी आर अंबेडकर। ध्यान रखिएगा बी आर अंबेडकर यहाँ पर बिल्कुल राइट answer है। देखिए स्वतंत्रता प्राप्ति की यदि हम बात करें तो उसके बाद जवाहरलाल नेहरू जी के नेतृत्व में जो पहली सरकार बनी थी उसके जो पहले मंत्री जी थे वह थे आपके बी आर अंबेडकर साहब। और 15 अगस्त 1947 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन तक वे कानून मंत्री रहे थे। और उन्नीस सौ इक्यावन, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ इक्यावन के बाद उन्होंने अपने इस पद से त्याग दे दिया था। तो बी आर अंबेडकर ध्यान रखिएगा प्रथम कानून मंत्री हैं, आपको ज्ञात होना चाहिए। अगले question की ओर बढ़ते हैं, question नंबर आपका 23। भारत में 1975 में चालू की गई एकीकृत बाल विकास योजना किसके द्वारा लागू की गई? शिक्षा मंत्रालय, एचआरडी मंत्रालय, वित्त मंत्रालय या महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। तो देखिए यहाँ पर है कौन सी एकीकृत बाल विकास सेवा योजना। देखिए एकीकृत बाल विकास योजना की बात करें तो सही उत्तर होगा आपका फोर्थ वाला कि महिला एवं बाल कल्याण मंत्रालय, बिल्कुल राइट answer होगा महिला बाल एवं कल्याण मंत्रालय इसका सही उत्तर है। देखिए यह योजना कब शुरू की गई थी? तो यह योजना शुरू की गई थी 1975 में। ध्यान रखिएगा यह योजना 1975 में एकीकृत बाल विकास परियोजना महिला बाल कल्याण मंत्रालय द्वारा लागू की गई थी, जिसमें क्या कहा गया था, इसका उद्देश्य क्या था, तो हम उसकी थोड़ी सी बात करेंगे कि इसका उद्देश्य था कि जो छः वर्ष की आयु के बच्चे हैं तथा उनकी जो माताएं हैं उनको पूर्ण रूप से पौष्टिक भोजन दिया जाए, विद्यालय एवं पूर्व शिक्षा ऐसी चीज़ें दी जाए, प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान की जाए और इसके अंतर्गत ही ध्यान रखिएगा हर क्षेत्र में दो दो आंगनबाड़ी खोलने का प्रस्ताव भी आया था। तो सही उत्तर कौन सा आपका फोर्थ वाला सही उत्तर दिया गया है।
अगला question आपका, question नंबर आपका ट्वेंटी फोर। 1991 की औद्योगिक नीति की अनेक बिंदुओं पर आलोचना हुई थी, निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा बिंदु उनमें से नहीं था? देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे की जो नई औद्योगिक आई थी उसमें कई प्रकार की आलोचना की गई थी, उसमें से आपको बताना है कि इन चारों में से कौन नहीं था। तो देखिए अनिश्चित औद्योगिक विकास ये तो था, विदेशी प्रतियोगिताओं से खतरा ये भी था, विदेशी निवेशों में गलत विश्वास ये भी था, परंतु कृषि सेक्टर की उपेक्षा ये यहाँ पर गलत ऑब्जेक्ट दिया गया है। देखिए यदि हम 1991 की जो जुलाई 1991 में जो नई औद्योगिक नीति आई थी, यदि हम उसकी चर्चा करें तो उसमें विभिन्न प्रकार की आलोचना हुई थी, जैसे कि किस प्रकार से औद्योगिक विकास में स्थिरता रहेगी, कैसे उनको आगे बढ़ाया जाएगा, कैसे हम उत्पादन करेंगे, कैसे उत्पादन में जो विसंगतियां हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट्स में उनको कैसे कम करेंगे, उपनिवेशवाद कैसे होगा, विदेशी निवेश पर हम कैसे विश्वास करें, ये सभी की सभी चीज़ें वहाँ पर थी। परंतु कृषि सेक्टर की उपेक्षा आलोचना का एक कारण कभी भी नहीं मानी गई है। तो थर्ड वाला क्या होगा, इसका सही उत्तर दिया गया है। अगला question है आपका question नंबर ट्वेंटी फाइव, भारत सरकार द्वारा शेयर का पूंजी विनिवेश के लिए रंगराजन समिति कब नियुक्त की गई थी? 1991 में, 1993 में, 1999 में या 2004 में? तो देखिए भारत सरकार द्वारा यदि हम शेयर का पूंजी विनिवेश की बात करें तो उसके लिए जो रंगराजन समिति थी वह नियुक्त कब की गई थी? आप सभी को ज्ञात होना चाहिए कि जो रंगराजन समिति थी वह नियुक्त की गई थी आपकी 1993 में। ध्यान रखिए कब नियुक्त की गई थी आपकी 1993 में नियुक्त की गई थी। बिल्कुल राइट answer है। देखिए भारत सरकार द्वारा जो शेयर मार्केट है वो शेयरों मार्केट में शेयरों के जो पूंजी विनिवेश वाला माध्यम है उसके लिए रंगराजन समिति की नियुक्ति की गई थी और यह कब की गई थी? 1993 में की गई थी। और इसकी सिफारिश क्यों की गई थी? क्योंकि इसका कारण इसलिए था कि जो विनिवेश है, ध्यान रखिएगा जो विनिवेश की सीमा है उसको किसी भी स्तर पर आ, बिल्कुल स्तर पर लाया जाए और केवल परमाणु व रक्षा क्षेत्र को छोड़कर जितने भी आ, अन्य क्षेत्र हैं उनको इसके अंतर्गत रखा जाए। तो भारत सरकार द्वारा शेयर का पूंजी विनिवेश की रंगराजन समिति की नियुक्ति कब की गई थी? 1993 में की गई थी। अगला question आपका question नंबर 26, भारत में राज्य सरकारों में निम्नलिखित में से कौन सा एक मुख्यतः राजस्व कर का भाग नहीं होता है? आपको बताना है राजस्व कर का भाग इनमें से कौन सा नहीं होता है? भूमि राजस्व, पंजीकरण शुल्क, सीमा शुल्क या वाणिज्य कर। तो देखिए जो सीमा शुल्क है आप बोल सकते हैं कि इसका राइट answer होगा। भूमि राजस्व की बात करें, पंजीकरण शुल्क की बात करें या वाणिज्य कर की बात करें तो ये सभी सभी राजस्व कर के भाग होते हैं, स्टेट टैक्स के भाग होते हैं, ध्यान रखिएगा। परंतु यदि हम सीमा शुल्क की बात करें तो सीमा शुल्क जो है वो केंद्र सरकार के हाथ में होता है। देखिए जो सीमा शुल्क होता है पूर्ण रूप से संघ के अधिकार में आता है और इसको संघ सरकार मतलब इसको केंद्र सरकार ही लगाती है, केंद्र सरकार ही वसूलती है और केंद्र सरकार ही खर्च करती है। बाकी भूमि, पंजीकरण और वाणिज्य ये तीनों पर अधिकार किसका है? राज्य सरकार का अधिकार है, परंतु सीमा शुल्क पर केंद्र सरकार का अधिकार है। अगला question आपका question नंबर ट्वेंटी सेवन, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 15 मार्च, 18 अप्रैल, 27 सितंबर या 10 दिसंबर। तो आप सभी को ज्ञात होगा जो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस है वह मनाया जाता है आपका 15 मार्च को। कब मनाया जाता है? 15 मार्च को मनाया जाता है। आपको याद होना चाहिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। और 18 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा 18 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व विरासत दिवस। ध्यान रखिएगा 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है। यदि हम 27 सितंबर की बात करें तो 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस। और 10 दिसंबर की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखना रखिएगा date और दिवस कई बार पूछ लेते हैं स्टेट पीएससी में, तो ये आपको याद होना चाहिए। अगला question आपका question नंबर 28, सबसे तेजी से विकास करने वाली अर्थव्यवस्थाओं ब्रिक, ब्राजील, रूस, भारत, चीन में दक्षिण अफ्रीका कब सम्मिलित हुआ? ध्यान रखिएगा पहले ब्रिक था, बी आर आई सी, फिर ये बाद में एस इसमें जुड़ा है, ब्रिक्स हो गया बाद में। दक्षिण अफ्रीका जब साउथ अफ्रीका इसमें सम्मिलित हुआ तो पूछ रहे हैं कि साउथ अफ्रीका कब ऐड हुआ था, तो वो हुआ था आपका 2011 में। कब हुआ था आपका? 2011 में हुआ था। जो चीन में जो ब्रिक्स का तीसरा सम्मेलन हुआ था, ध्यान रखिएगा चाइना में जो ब्रिक्स का तीसरा सम्मेलन हुआ था उसमें दक्षिण अफ्रीका पहली बार शामिल हुआ, जिसके बाद इसका नाम अब क्या हो गया है, ब्रिक्स हो गया। ध्यान रखिएगा पहला क्या था, ब्रिक था, और अब एस जुड़ा मतलब साउथ अफ्रीका जुड़ा। कब जुड़ा? 2011 में ऐड हुआ, तब से इसका नाम ब्रिक्स कर दिया गया है। अगला question आपका question नंबर 29, हिंदू भाद्रपद मास में जनजातियों की कौन सी पूजा होती है? रामनवमी, सरहुल, कर्मा या सोहराय? तो इसका सही उत्तर है हिंदू भाद्रपद मास में जो जनजातियों की कौन सी पूजा होती है, तो वो होती है आपकी कर्मा। कौन सी होती है आपकी कर्मा? देखिए जो कर्मा जनजाति का एक महत्वपूर्ण त्यौहार माना जाता है और यह भाद्रपद मास जो होता है, महीना होता है, उनमें मनाया जाता है और यह प्रकृति संबंधित है। ध्यान रखिए किससे संबंधित है? यह प्रकृति से संबंधित होता है, जिसमें इसका प्रमुख संदेश होता है कि जो कर्म है उसी की जीवन प्रधानता मानी जाती है और यह आदिवासी तथा सदानों में समान रूप से प्रचलित भी होता है। ध्यान रखिएगा आदिवासी तथा सदानों में समान रूप से प्रचलित होता है। यदि हम इसकी श्रेणियों की बात करें तो इसकी दो प्रकार की श्रेणी होती है। एक होती है आपकी राजकर्मा, जो घर के आंगन में की जाने वाली पूजा होती है, और एक होती है आपकी देशकर्मा, जो अखरा में की जाने वाली सामूहिक पूजा होती है। तो सही उत्तर कौन सा आपका? कर्मा इसका राइट answer है। नेक्स्ट question की बात करेंगे, question नंबर आपका 30, संथालों में गांव के प्रधान को क्या कहा जाता है? महतो, पहाड़ा, मुखिया या मांझी? तो राइट answer है इसका आपका मांझी। देखिए संथाल गांव जो होते हैं, मतलब संथाल गांव पहली बात तो उनको आतो कहा जाता है, और आतो का जो प्रधान होता है वह कौन होता है? तो वह होता है आपका मांझी। ध्यान रखिएगा जो आ, बोल सकते हैं कि जो आथो होते हैं, आतो होते हैं, उनका जो प्रधान होता है वो मांझी होता है। और संथाल गांव की पंचायतें कहाँ बैठती है? तो वो बैठती हैं आपकी मांझी थान में बैठती हैं, ये आपको याद होना चाहिए। अगले question की ओर बात करते हैं, question में आपका 31, धूमकुरिया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? आपको बताना है कि जो धूमकुरिया है वह किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? ओराव, कुड़ुख, मुंडा या संथाल। तो देखिए धूमकुरिया की यदि बात करें तो धूमकुरिया है आपकी ओराव जनजाति की सामाजिक संस्था। ध्यान रखिएगा जो धूमकुरिया है वो ओराव जनजाति की सामाजिक संस्था है। और इसके बारे में थोड़ा और डिटेल की बात करें तो इसमें जो युवक युवतियां होते हैं ये जनजाति रीति रिवाजों के अनुसार या परंपराओं के अनुसार इनको प्रशिक्षण दिया जाता है, जिनमें 10 से 11 वर्ष की आयु में प्रवेश मिलता है और इनके विवाह होते हैं, इनकी सदस्यता भी धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। और इनके लिए ध्यान रखिएगा दो प्रकार के नाम चलते हैं, जोंख एड़पा और पेल एड़पा। देखिए जो जोंख एड़पा होता है वो युवकों के लिए होता है और जो पेड़ एड़पा होता है वो युवतियों के लिए होता है। तो धुमकुरिया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? तो धुमकुरिया है आपकी ओराव जनजाति की सामाजिक व्यवस्था। अगला question आपका question नंबर थर्टी टू, हजारीबाग का सूरज कुंड Jharkhand का सबसे ज़्यादा गर्म पानी का स्रोत है, इसका तापमान क्या है? तो इसका तापमान आपको बताना है, इसका तापमान है आपका थर्ड वाला अट्ठासी डिग्री सेल्सियस या 190 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसका बिल्कुल राइट answer है। देखिए भारत का सबसे अधिक गर्म कुंड कौन सा है? तो वह है आपका सूरज कुंड। ध्यान रखिएगा भारत का सबसे अधिक गर्म कुंड कौन सा है? तो वह आपका सूरज कुंड है, जो कि हजारीबाग जिले का जो बड़हाता है, बरेठा से दो किलोमीटर दूर वहाँ पर स्थित है और यह गर्म पानी का स्रोत है जिसका तापमान आपको बता दिया गया है। अगला question है आपका question नंबर थर्टी थ्री, छोटा नागपुर में फुसफुस बलुआ मिट्टी किस क्षेत्र में पाई जाती है? दामोदर घाटी क्षेत्र में, सिंहभूमि क्षेत्र में, कोयलकारो क्षेत्र में या पलामू क्षेत्र में? तो देखिए छोटा नागपुर में यदि हम फुसफुस बलुआ मिट्टी की बात करें तो फुसफुस बलुआ मिट्टी पाई जाती है दामोदर घाटी क्षेत्र में। ध्यान रखिए कहाँ पाई जाती है? दामोदर घाटी क्षेत्र में पाई जाती है, या तो आप कह लीजिए कि जो हजारीबाग है या धनबाद वाला जो क्षेत्र है उसमें पाई जाती है। और यह मिट्टी पूर्ण रूप से लाल एवं पीले रंग की होती है, जिसमें मोटा अनाज अधिक से अधिक मनाया, बोल सकते हैं अधिक अधिक इसमें मोटा अनाज होता है। तो मोटे अनाज के लिए भी है दामोदर घाटी क्षेत्र में फुसफुस बलुआ मिट्टी पाई जाती है। अगला question आपका question number thirty four, Damodar Ghati Nigam की स्थापना कब हुई थी? दामोदर घाटी निगम डीवीसी की स्थापना कब हुई थी? तो डीवीसी की स्थापना हुई थी आपकी 1948 में। कब हुई थी आपकी? 1948 में। ध्यान रखिएगा दामोदर घाटी डीवीसी की स्थापना 1948 में हुई थी और इसकी स्थापना ध्यान रखिएगा जो परियोजना है दामोदर घाटी की उसको चलाने के लिए की गई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया था? तो इसका मुख्यालय बनाया गया था आपका कलकत्ता में। कहाँ बनाया गया था मुख्यालय? कलकत्ता में बनाया गया था। और यह जो परियोजना है दामोदर घाटी परियोजना की यदि हम बात करें तो यह Jharkhand राज्य और पश्चिम बंगाल की संयुक्त एक परियोजना है, जिसके अंतर्गत आठ बड़े बांध, एक अवरोधक बांध और छह जल विद्युत गृह तथा तीन ताप विद्युत गृह, बोकारो ताप विद्युत गृह, चंद्रपुरा ताप विद्युत गृह, दुर्गापुर ताप विद्युत गृह भी बनाया गया है। तो दामोदर घाटी निगम की स्थापना 1948 में पूछी गई थी। कब की गई थी? तो 1948 में की गई थी। अगला question है आपका question नंबर आपका थर्टी फाइव, रांची में कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना कब हुई? आपको बताना है कि रांची में कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना इनमें से कब हुई थी? तो वह हुई थी आपकी 1909 में। कब हुई थी आपकी? 1909 में। ध्यान रखिएगा, रांची की यदि हम बात करें तो रांची में जो रोमन कैथोलिक मिशन है उनके द्वारा 1909 में, 1909 ईस्वी में, ध्यान रखिए 1909 में पुरुलिया रोड पे कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना कर दी गई थी। ध्यान रखिएगा, इसकी स्थापना कब की गई थी? 1909 में कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना कर दी गई थी 1909 में। किसके द्वारा की गई थी? रोमन कैथोलिक मिशन द्वारा इसकी स्थापना कर दी गई थी। अगला question है हमारा, question नंबर आपका 36, Jharkhand में मुख्यतः कितने प्रकार की फसलें पैदा की जाती हैं? आपको बताना है कि Jharkhand स्टेट में कितने प्रकार की मुख्य फसलें होती हैं, तो आपको याद होगा कि इसका राइट answer आपका दो प्रकार की। देखिए, यदि हम Jharkhand राज्य की कृषि की बात करें तो उसमें दो प्रकार की फसलें होती हैं, होती है एक होती है आपकी खरीफ की फसल और एक होती है आपकी रबी की फसल। ध्यान रखिएगा, खरीफ की फसल और रबी की फसल होती है, और इन दो फसलों के अलावा भी एक प्रकार और होता है जिन्हें बोलते हैं जायद की फसल। ध्यान रखिएगा, जायद की फसल भी कभी-कभी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, परंतु पूर्ण रूप से देखें तो खरीफ और जो रबी की फसल है वो अधिक रूप से होती है, इसलिए आप कह सकते हैं कि यहाँ पर दो प्रकार की बोल सकते हैं कि फसल होती है। यदि हम क्षेत्र देखें दोनों का तो ध्यान रखिएगा नब्बे दशमलव पाँच प्रतिशत, ध्यान रखिएगा नब्बे दशमलव पाँच प्रतिशत जो है वो खरीफ होता है, और बचा हुआ आपका जो नौ दशमलव बीस प्रतिशत है वो होता है आपका खरीफ के बाद आपका हम रबी की फसल, और जीरो पॉइंट सेवन फाइव जो होता है आपका जायद की फसल होता है। इसलिए आप कह सकते हैं कि दूसरा यहाँ पर सही उत्तर दिया गया है। अगला question आपका question नंबर आपका थर्टी सेवन, अठारह सत्तावन की क्रांति में संपूर्ण सिंहभूमि क्षेत्र में क्रांतिकारियों के प्रमुख नेता कौन थे? तो आपको बताना है कौन थे इसके प्रमुख नेता? राजा दुर्जन साल, राजा अर्जुन सिंह ठाकुर, विश्वनाथ शाही या टिकैत उमराव सिंह। तो सही उत्तर है आपका सेकंड वाला, इसका राइट answer आपका राजा अर्जुन सिंह ठाकुर। ध्यान रखिएगा, राजा अर्जुन सिंह ठाकुर यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर दे रखा है। देखिए, यदि हम बात करें 3 सितंबर अठारह सत्तावन की, जो भगवान सिंह और जो रामनाथ सिंह थे उनके नेतृत्व में सिंहभूमि क्षेत्र में चाईबासा में जो सैनिक हैं उन्होंने विद्रोह किया था, और इन सैनिकों को पोरहाट नरेश अर्जुन सिंह ने मदद की थी, और अपने दीवान जो जग्गू है उनके साथ क्षेत्र में क्रांतिकारी गतिविधियों का भी नेतृत्व किया था राजा अर्जुन सिंह ठाकुर के नेतृत्व में। तो राइट answer है आपका अठारह सत्तावन की क्रांति में संपूर्ण सिंहभूमि क्षेत्र में क्रांतिकारियों के जो प्रमुख नेता थे वह कौन थे आपके? राजा अर्जुन सिंह ठाकुर थे। अगला question है question नंबर थर्टी एट, ताना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई? आपको बताना है ताना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी, तो आप सभी को ज्ञात होगा अप्रैल 1914 में ताना भगत आंदोलन की शुरुआत की गई थी। ध्यान रखिएगा, ताना भगत आंदोलन की शुरुआत अप्रैल 1914 में की गई थी, और किसके नेतृत्व में की गई थी? तो यह की गई थी जतरा भगत के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में की गई थी?
जतरा भगत के नेतृत्व में की गई थी और इस आंदोलन को बिरसा मुंडा जो आंदोलन है उस आंदोलन का विस्तार माना जा सकता है। और यह एक प्रकार का संस्कृतिकरण आंदोलन था जिसमें जो एकेश्वर वाला वाद है, एकेश्वरवाद वाला जो वाद है उसको अपनाने की बात, मांस मदिरा त्यागने की बात, आदिवासी नृत्यों पर पाबंदी लगाना, झूम खेती पर वापसी पर विभिन्न प्रकार से बल दिया गया था। जिसमें यदि हम देखें तो शिबू भगत साहब, बलराम भगत जी, देवमानिया, ये विभिन्न प्रकार के जो थे इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है अप्रैल 1914 में ताना भगत आंदोलन के अंतर्गत। तो question था ताना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई, तो मैं आपको बता चुका हूँ अप्रैल 1914 में हुई। अगला question आपका question नंबर 39, संविधान सभा में छोटा नागपुर के इनमें से कौन सा आदिवासी नेता सदस्य थे? आपको बताना है इनमें से कौन सा आदिवासी नेता सदस्य थे, तो आप सभी को ज्ञात होगा जयपाल सिंह जी। इसका राइट answer है कि जयपाल सिंह जी आदिवासी नेता थे। ध्यान रखिएगा जो जयपाल सिंह जी हैं वो मुस्लिम लीग के सहयोग से संविधान सभा में एक निर्वाचित हुए थे और बाद में मुस्लिम लीग द्वारा जो प्रत्यक्ष कार्रवाई के दिन जयपाल सिंह को मुस्लिम लीग से आ, बोल दिया था कि मुस्लिम लीग से वो अलग हो गए थे और उसके बाद उन्होंने जो राष्ट्रवादी नेता हैं उनसे संपर्क किया और जयपाल सिंह आदिवासी उपसमिति के सदस्य बना दिए गए थे। तो ध्यान रखिएगा जयपाल सिंह को आदिवासी उपसमिति का सदस्य बनाया गया था। अगला question आपका question नंबर आपका 40, बिरहोर का शाब्दिक अर्थ क्या है? जंगल का आदमी, प्रकृति प्रेमी आदमी या पवित्र आदमी या आम आदमी। तो देखिए बिरहोर कहा जाता है जंगल के इंसान को या जंगल के आदमी को। ध्यान रखिएगा जो बिरहोर है देखिए दो शब्दों से बना है, एक है आपका बीर और दूसरा आपका होर। बीर का मतलब होता है जंगल और होर का मतलब होता है आदमी, मतलब जंगल का आदमी से इसका अंतर हुआ है। और ये घुमंतु जीवन हो जीते हैं, ध्यान रखिएगा ये कभी भी स्थायी रूप से नहीं होते हैं। और इनको उल्थू या मुलियास या स्थायी जीवन जीने वाले को जांघी या थानिया कहा जाता है, परंतु जो बिरहोर होते हैं उनको जंगल का आदमी कहा जाता है। मतलब बिरहोर का शाब्दिक अर्थ पूछा गया था तो आपको ज्ञात होना चाहिए कि इसका अर्थ है जंगल का आदमी। अगला question देख लेते हैं, question नंबर 41, लेख शब्द की उत्पत्ति संस्कृत में किस शब्द से हुई है? लेख शब्द की उत्पत्ति आपको बताना है किस शब्द से हुई है, तो वह हुई आपके लक्ष्य से। किससे हुई? आपके लक्ष्य से। ध्यान रखिएगा लक्ष्य को लाह के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा लक्ष्य को लाह के नाम से भी जाना जाता है। और लगभग हम देखें Jharkhand स्टेट में ये लगभग 60% लेह, ध्यान रखिएगा लेख जो होता है Jharkhand स्टेट में लगभग 60% तक होता है। और उत्पादन की दृष्टि से यदि हम देखें तो जो रांची जिला है, ध्यान रखिएगा रांची, जो रांची जिला है वह इसमें प्रथम स्थान रखता है, ये आपको याद होना चाहिए। अगला question आपका question नंबर आपका 42, Jharkhand में टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी की स्थापना कब की गई थी? तो आप सभी को ज्ञात होगा इसकी स्थापना की गई थी 1907 में की गई थी। इसको बोलते हैं टिस्को। ध्यान रखिए क्या बोलते हैं इसको? टिस्को। टिस्को कंपनी की स्थापना 1907 में की गई और इसकी स्थापना जो जमशेदजी टाटा हैं उनके द्वारा की गई थी। और जो पूर्व का, पूर्वी जो सिंहभूमि जिला है वहाँ पर जो स्वर्ण रेखा और खरकई नदी है उसके संगम पर की गई है। और कहाँ पर की गई है? साकची, ध्यान रखिएगा साकची नामक जो गांव है वहाँ पर टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी की स्थापना 1907 में की गई। अगला question आपका, question नंबर आपका 43, सिंपल सा question है, Jharkhand के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो आप सभी को ज्ञात होगा प्रभात कुमार जी जो थे वो Jharkhand के प्रभात बोल सकते हैं कि प्रथम क्या थे आपके राज्य राज्यपाल थे। तो ध्यान रखिएगा प्रभात कुमार Jharkhand के प्रथम राज्यपाल। अगला question आपका question नंबर 44, छोटा नागपुर का क्षेत्र ब्रिटिश शासन के अंतर्गत कब आया? आपको बताना है छोटा नागपुर का जो क्षेत्र है वो ब्रिटिश शासन के अंतर्गत कब आया था? तो वह आया था आपका सत्रह सौ बहत्तर में। ध्यान रखिएगा जो छोटा नागपुर क्षेत्र है उस पर नागवंशी जो शासक थे दर्पण शाह, उनका शासन था और उसने कंपनी की सरकार के अधिकांश आधिकारिक था वो बाद में स्वीकार कर ली थी, जिसमें लगभग उसको बारह हज़ार रुपये सालाना देना स्वीकार किया गया और सत्रह सौ बहत्तर में छोटा नागपुर का क्षेत्र भी ब्रिटिश शासन के अंतर्गत आ गया। तो question था ब्रिटिश शासन के अंतर्गत छोटा नागपुर का पठार कब आया? तो वह आया था आपका सत्रह सौ बहत्तर में। अगला question आपका question नंबर आपका 45, संथाल परगना काश्तकारी कानून कब लागू किया गया? अठारह सौ छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन या उनसाठ में। तो राइट answer क्या है आपका? अठारह सौ छप्पन। देखिए यदि हम संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम 1855 की बात करें तो इसको अठारह सौ छप्पन में लागू किया गया था, जिसमें कहा क्या गया था कि जो संथाल परगना की जो भूमि संबंधी अधिनियम है उन सभी को लागू किया जाए और जो काश्तकारी अधिकार है और कर्तव्य हैं उन सभी को भी परिभाषित यहाँ पर इस अधिनियम में, कौन सा अधिनियम? संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम 1855 में इंक्लूड किया गया था। अगला question आपका question नंबर आपका 46, छोटा नागपुर में विलिंकस कानून कब लागू किया गया? विलिंकस कानून आपको बताना है कब लागू किया गया, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस या सैंतीस में। तो वह लागू किया गया था अठारह सौ सैंतीस में। ध्यान रखिएगा जो छोटा नागपुर के जो आदिवासी लोग थे उनके विद्रोह को शांत करने के लिए अठारह सौ सैंतीस में विलिंकस कानून लागू किया गया था। और यह किसके नाम पर ही, ये थे आपके कैप्टन, कैप्टन विलिंकस थे, इनके नाम पर यह नियम बनाया गया था, जिसमें जो कोल्हाल क्षेत्र है उसमें रहने वाले जो लोग हैं उनके लिए, उनके लिए किसी प्रकार से उनको शांत किया जाए, उन शांत आदिवासियों को शांत किया जाए, उनको शांत करने के लिए यह नियम बनाया गया था। अगला question आपका question नंबर 47, छोटा नागपुर काश्तकारी कानून कब लागू हुआ? आपको बताना है काश्तकारी का अधिनियम लागू हुआ था तो यह हुआ था आपका 1908 में। ध्यान रखिएगा सीएनटी एक्ट के बारे में पूछ रहे हैं, सीएनटी एक्ट मतलब छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम कब लागू हुआ था? 1908 में लागू हुआ था। और यदि इसकी थोड़ी सी डिटेल की बात करें तो इसकी रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो इसकी रूपरेखा तैयार की थी फादर जॉन वेप्टिटस हॉफमैन। ध्यान रखिएगा इनकी, इनका जो है वो फादर जॉन वेप्टिटस हॉफमैन को इनका दिया जाता है, जिनको जनजातीय का मेघनाघाट ध्यान रखिएगा, जनजातियों का मैग्ना कार्टा के रूप में भी इनको देखा जाता है। तो इसका राइट answer कौन सा है? 1908 वाला। अगला question आपका, question नंबर आपका 48, सोहराय किस जनजाति का सबसे बड़ा त्योहार है? बिरहोर, संथाल, मुंडा या उरांव? तो देखिए यहाँ पर राइट answer आपका संथाल। देखिए जो सोहराव पर्व है वो संथाल जनजातियों का सबसे बड़ा त्यौहार है, जहाँ पर पशुओं हैं उनको श्रद्धा अर्पित करने का त्यौहार माना जाता है। और यह जो कार्तिक माह होता है उसकी अमावस्या, अमावस्या को मनाया जाता है, जिसमें लगभग यह 5 दिनों तक चलता है और इसमें जो युवक युवतियाँ होते हैं ये विभिन्न प्रकार की पूजा पाठ करते हैं। अगला question आपका, question नंबर आपका 49, पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? तो आपको बताना है पारसनाथ पहाड़ी की जो ऊंचाई है वह आपकी 4480 फुट, मतलब लगभग 1365 मीटर। ध्यान रखिएगा मीटर में बता दिया है और फुट में है 4480 मीटर है। और इसकी यदि सर्वोच्च चोटी की बात करें तो इसकी सर्वोच्च चोटी को कहा जाता है सम्मेद शिखर। ध्यान रखिए क्या कहा जाता है? सम्मेद शिखर कहा जाता है, जो जैन तीर्थ स्थल के रूप में भी माना जाता है पारसनाथ की, पारसनाथ की पहाड़ियाँ। अगला question और इस वीडियो का लास्ट question है कि 50 नंबर कि Jharkhand में आदिवासियों के फूलों के त्यौहार का नाम क्या है? टूसू, बारहा, सरहुल या कर्मा? तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है आपका? सरहुल। देखिए जो सरहुल है वो Jharkhand के आदिवासियों का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है और इसे बाप ओराब भी कहा जाता है, मतलब फूलों का त्यौहार। ध्यान रखिएगा फ्लावर्स का त्यौहार, फेस्टिवल ऑफ फ्लावर्स, फूलों का त्यौहार भी इसे कहा जाता है। और यह बसंत ऋतु के समय जब साल के पेड़ की शाखाओं पर नए फूल खिलते हैं तब मनाया जाता है और देवताओं की पूजा भी की जाती है। तो ये इसका राइट answer है। तो ध्यान रखिएगा ये थे कुछ question जो Jharkhand पीसीएस में पूछे गए हैं। तो बने रहिए study for civil services के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।